आजादी का अम्रित महोत्सव दिसंबर 1917 में बिलासपुर जेल में 78 दिन तक भूखरदाल की थी ये उस समय तक किसी भी देश में सबसे लंबी अवधी की भूखरदाल थी दत्ता का जन्म 8 अक्तूबर 1892 को जैसोर के गाउं ठाकुरपूर में हुआ था जो अब बांगलादेश में है वे अनुशीलन समीती के विभाजन विरोधी आंदोलनों से प्रेरित हुए और संगठन में शामिल हो गए सितंबर 1915 में बागा जतिन की मृत्यू के बाद भारत में बड़े पैमाने पर दमन हुआ और स्वतंतरता सेनानियों को जेलों में बंद कर दिया गया भुपेंद्र कुमार दत्ता को 17 मई 1917 को गिरफतार कर लिया गया जेल में जितेन लाहरी और भुपेंद्र कुमार दत्ता ने बंदी प्रजक्षी करण के बिना स्वतंतरता सेनानियों को जेल भेजे जाने और उनके शारिरिक तथा मानसिक उत्पीरन की खिलाफ विरोध प्रतरशन किया उन्होंने भूख हरताल के फैसले के बारे में आठ पन्नों की एक लंबी अपील प्रकाशित की जिसे देश की कई महत्वपोर्ण हस्तियों को भेजा गया भूपेंद्र कुमार दत्ता को बाद में बिलासपुर जेल भेज दिया गया जहां उन्होंने 78 दिन तक भूख हरताल जारी रखी 1920 में उन्हें रहा कर दिया गया भुपेंद्र कुमार दत्ता को 23 सितंबर 1923 को फिर से गिरफतार कर लिया गया और बर्मा के मांडले जेल भेज दिया गया जल्दी सुभाश चंद्र बोस को भी गिरफतार कर लिया गया नेता जी ने भुपेंद्र को मेमोरीज ओफ ए रिवोल्यूशनिस्ट पुस्तक भेट की जिसे वे यूरोप की अपनी अंतिम यात्रा के दौरान छिपा कर लाए थे 1928 में अपनी रिहाई के बाद भुपेंद्र ने विभिन जुगांतर नेताओं के साथ संपर्क बनाए रखने पत्रिकाओं का संपाधन करने हत्यार इखटा करने और उने वित्रित करने का काम फिर से शुरू किया 1930 में चटगाओं शस्त्रागार छापे के फरार क्रांतिकारियों को पनाह देने पर उन्हें फिर से आठ साल के लिए जेल में डाल दिया गया था और उन्हें सापताहिक समाचार पत्र फौवर्ड का संपाधन किया 1941 में उन्हें फिर से पाँच साल के लिए हिरासत में ले लिया गया भुपेंद्र विभाजन के बाद सामप्रदाइक दंगों के पीडितों को बचाने के लिए पूर्वी पाकिस्तान में सक्रिये रहे वे संसर सगस्त भी चुने गए उन्होंने 1948 में पाकिस्तान की समविधान सभा में बांगला को पाकिस्तान की आधिकारिक भाशा बनाने के प्रस्ताव का समर्थन किया 1962 में विभारत लोट आए और स्वयम को राश्ट सिवा में समर्पित कर दिया इस महान स्वतंद्रता सेनानी को हमारा सलाम